खिंदू आस्था का अपमान करना इननों की फित्रत हो गई है मैंने राहूल गांदी आपको हो क्या गया है आप बिलकुल मावादी एंजियो से घिर गए है क्या राहूल गांदी के बारे में प्रशांत किशोर की एक टिपड़ी मैंने एक कारिकर में देखी उनसे सब के बारे में पूछा गया का राहूल गांदी की एक विशिष्टा है वो दस साल से बार-बार हार रहे हैं फिर भी समझते हैं कि मैं ठीक हूँ हिंदू आस्था का अपमान करना इननों की फित्रत हो गई है और इस सिर्फ वोर्ट बैंक के लिए होता है देनिग्रेश से लिए रहे हैं अब जडरा उनका एशनेशन देखिए अब देखिए अब देखिए अब देखिए जिस शक्ति का मैंने उलेक किया जिस शक्ति से हम लड़ रहे हुँ शक्ति का मोकटा मोदी जी है तो हिंदु धर्म के वो शक्ति है क्या कि क्या कहना चाहर है आप और बाकी तो जो उनने किया वो असी शक्ति इसमें आज भारत की आवास को भारत की संस्थाओं को CBI, IT, ED, चुनाव आयोग को, मीडिया को, आपने चंगुल में दवोश लिया है, आपको भी. मतलब, किसी लोगतांत्रिक संस्था में रहा हो लोगा आदे विश्वास नहीं करते हैं, क्या? इसलिए कि उनको वोट नहीं मिलता. तो आप अनाव सनाव बखेंगे, देश की आस्था का आप मान करेंगे, और आप से सवाल पुछेगी मीडिया, तो मीडिया चंगुल में हैं, और चुनाव आयोग पर क्या कहा उन्होंने? अभी तो आपकी पार्टी जीती ना करनाटका में और हिमाचल में, यह चुनाव आयोग के मादम जीती है ना, उसी EDM के मादम जीती है ना, तो क्या कहना चाह रहे हैं आप? दो ही रास्ते हैं, या तो उनको वालू है कि उनकी हार जवरस्त होने वाली है, तो पहले से ही अपना अलिबाई खोजो, और दूसरा है, कि वो इमानदारी इससे लड़ना नहीं चाहते हैं, दो ही रास्ते हो सकते हैं ना, और बाकी तो जो उन्होंने बाते कही हैं, उस शक्ति को मैं पहचानता हूँ, उस शक्ति को नरिंद मोदी, तो कई हमारे बिहार में बड़े कड़े शक्द होते हैं, बिहार से जुड़े पत्रकार उसको समझते होंगे, मेरे मन में आए उसका प्रयोग करूँ मैं, लेकिन फिर का छोड़ देते हैं, मने राहूल गांदी आपको हो क्या गया है, आप बिलकुल मावादी एंजियों से घिर गए हैं क्या, अगर कुछ अच्छे स्रयोगी चाहिए, राहूल गांदी जी हम भेजते हैं आपके पास, वह बहुत नूट्रल लोग हैं, देश को समझते हैं, आपको समझाएंगे भी, एक राहूल गांदी के बारे में, प्रशान्त किशोर की एक टिपणी मैंने एक कारिकर में देखी, और मैं उससे बहुत प्रभावित हुआ, उनसे सब के बारे में पूछा गया, का राहूल गांदी की एक विशेष्टा है, वो दस साल से बार-बार हार रहे हैं, फिर भी समझते हैं कि मैं ठीक हूँ, और मुझे कोई बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है, आज कलकियून की टिपणी उससे को कन्फर्म करते हैं, कि I am right, I am always right, मित्रों इसका इसकी बहुत दुर्भागे पूर्ण है, हम इसकी बहुत भरसना करते हैं, एक-दो बात हैं इसी संदर में और कहनी है, कि योगे पहली बार तो नहीं कह रहा है, यूरप गय थे, आपको मालूम होगा, तो भारत के संस्कृती पर कितनी बड़ी बात कहे थे, आप तो काफी लिखते पढ़ते हैं, तो आपको तो ग्यात होगा ही, और वो एक अमरिकन डेलिगेशन आया था, प्रेजिडेंट थे, तो उनने कहा कि, हिंदू एक्स्ट्रीमिजम इस मोर डेंजरस दन टेरोरिजम, याद है ना आपको? और बाकी तो उनने कभी खुल कर विरोध नहीं किया, और ये कहां कहां, श्रिवाजी पार्क में, और याद करिये, लास्ट टाइम उनने सावर कर क्या अलुचना की थी, मुंबई में, क्यां माट सावर कर, I will not apologize, तो उनको, या तो राहूल गांदी को इतिहास की समझ है, इस पर मुझे संदे है, लेकिन जो पढ़ाते हैं, उनको कम से कम बाकी तो देखना है, ये कॉंग्रेस पार्टी का क्या हितियास है,